Hello friends, welcome to swing trade. Friends, आज हम बात करेंगे जियोजीत फाइनेंस कंपनी के बारे में। इस कंपनी में हमें क्या करना चाहिए तो अभी उसके बारे में थोड़ा सा एनालिसिस करेंगे। तो ये स्टॉक में अगर देखते हैं, ये कंपनी किस फील्ड में काम करता है, एक फाइनेंस कंपनी है। तो यहाँ पे म्यूचुअल फंड मैनेजमेंट, यहाँ पे पोर्टफोलियो मैनेजमेंट, आईपीओ, ये सारे कमोडिटी, इंश्योरेंस, ये पूरा सेक्टर में ही इनका सर्विस है। तो अगर इस कंपनी देखेंगे, फाइनेंशियल कंपनी है, इक्विटी मार्केटिंग में और ट्रेडिंग, कमोडिटी ट्रेडिंग हुआ, इक्विटी हुआ, इसमें भी डेरिवेटिव हुआ, इसमें भी काम करता है। तो अगर हम इस कंपनी का देखेंगे, यहाँ पे रिजल्ट आया है। तो इसका रिजल्ट शुरू करने से पहले आप सबको मैं ज़रूर रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, तो अगर आप जो स्टॉक के बारे में आज बात किए हैं, मतलब काफ़ी सारा क्वेरी है जो कि वैभव ग्लोबल में हमें क्या करना चाहिए, हाथों में क्या करना चाहिए, आप आखिर तक बने रहिए। मैं अपना पोर्टफोलियो भी आपको शेयर करूंगा, आपको बताऊंगा कि आपका मन में जो डर है तो मैं क्या करने वाला हूं, आप उसी हिसाब से आपको क्या करना है आप खुद डिसीजन लेंगे, लेकिन मैं क्या करने वाला हूं मैं आपको आखिर में बताऊंगा, आप लास्ट में वीडियो में बने रहिए, ठीक है। अपना पोर्टफोलियो भी मैं बताऊंगा, वहाँ पे कुछ पोर्टफोलियो का कुछ स्टॉक आपको दिखाऊंगा कि एक्चुअल मैं लॉस में हूँ कि नहीं हूँ। वीडियो शुरू करने से पहले जो नया सब्सक्राइबर है उनको मैं ज़रूर एक बार रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, फ्रेंड्स ये वाला जो प्लेलिस्ट है, ये वाला प्लेलिस्ट ज़रूर विजिट कर लीजिए, ताकि यहाँ पे काफ़ी सारा आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा, जो कि आपको कैसा टाइम पे, कौन सा टाइम पे स्टॉक सिलेक्शन करना है, कौन सा स्टॉक सिलेक्शन करना है, कौन सा स्टॉक को अपना पोर्टफोलियो में लेना है, ठीक है। ये जो दोनों फोल्डर है, ये प्लेलिस्ट है, अगर आप देखेंगे तो काफ़ी सारा चीज़ आप समझ जाएंगे, ठीक है। अगर वो वीडियो चाहिए तो मैं यहाँ पे आई बटन में भी दे देता हूँ और यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में भी दे देता हूँ, वहाँ से जाके भी आप देख सकते हैं कैसा स्टॉक का आपको सिलेक्ट करना है और कौन सा लेवल पे आपको एंटर लेना है, कौन सा लेवल पे प्रॉफिट बुकिंग करना है, सारे चीज़ पूरा समझाया हुआ है, ठीक है। ये सारे वीडियो एक बार देख लीजिए, जो कि डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है। अभी चलिए स्टार्ट करेंगे जियोजीत फाइनेंस के बारे में। फ्रेंड्स, ये एक स्मॉल कैप कंपनी है जो कि 1900 करोड़ का मार्केट कैप है। अगर इसका आरओसी देखेंगे 29 का आरओसी है। डेट यहाँ पे देख लीजिए zero point one five date है। अगर हम प्रॉफिट देखेंगे लास्ट चार क्वार्टर का 137 करोड़ का प्रॉफिट है। प्रमोटर प्लेज भी जीरो है। यहाँ पे अगर हम देखते हैं, यहाँ पे ऑल टाइम हाई है 147 का। अभी जो करंट लेवल पे ट्रेड हो रहा है ये 80 के पास में ट्रेड हो रहा है। अगर इसका हम प्रॉफिट देखते हैं, यहाँ पे लास्ट सितंबर को देखिए 109 करोड़ का प्रॉफिट था, अभी 127 करोड़ का सॉरी सेल्स था, अभी 127 करोड़ का सेल्स है। अगर हम प्रॉफिट देखते हैं, यहाँ पे 32 करोड़ का प्रॉफिट था, यहाँ पे एक 40 करोड़ का प्रॉफिट आया। एक प्रॉफिट में अच्छा सा ग्रोथ यहाँ पे भी नजर आ रहा है, जो कि अराउंड 25% का ग्रोथ नजर आ रहा है प्रॉफिट में, अगर ईयर ऑन ईयर हम देखेंगे तो। इसी बेसिस पे अगर हम जाते हैं प्रॉफिट में, प्रॉफिट भी एक बढ़िया सा प्रॉफिट आ रहा है, जो कि लास्ट चार क्वार्टर में है। अभी अभी जो अभी इस ईयर में 2021 में अगर हम देखेंगे यहाँ पे एक प्रॉफिट 144 करोड़ का प्रॉफिट आया है। अगर हम यहाँ पे बैलेंस शीट में जाके देखते हैं, यहाँ पे रिजर्व में देख लीजिए, जो रिजर्व में एक 598 करोड़ का रिजर्व में है, ठीक है। रिजर्व भी ग्रोइंग होते जा रहा है, यहाँ पे कोई प्रॉब्लम नहीं है रिजर्व में, ठीक है। तो अगर इसी बेसिस पे हम जाके इन्वेस्टर डिटेल्स में देखते हैं, यहाँ पे प्रमोटर का होल्डिंग भी कांस्टेंट है, जो कि 62% का कांस्टेंट है उनका होल्डिंग, और एफआई के पास में 1.56% का होल्डिंग है, डीआई के पास में बिल्कुल है ही नहीं, और पब्लिक के पास में 36% का होल्डिंग है। 36% में से देखेंगे अगर यहाँ पे देखिए, यहाँ पे झुनझुनवाला जी का, ठीक है, राकेश झुनझुनवाला जी का यहाँ पे भी होल्डिंग है, जो कि 7% का होल्डिंग है, और यहाँ पे इनके 4% का होल्डिंग है, और यहाँ पे चंद्र भटिया जी का यहाँ पे 1% का होल्डिंग है। इसी हिसाब से अगर हम कैलकुलेट करेंगे तो यहाँ पे एक 13% का होल्डिंग निकल जाएगा, तो बाकी जो बचेगा तो यहाँ पे रिटेलर के पास में बचेगा, जो कि 23% का होल्डिंग है अभी, ठीक है। ये स्टॉक में अगर हम देखते हैं यहाँ पे चार्ट पैटर्न में जाके देख लीजिए, चार्ट पैटर्न में एक अभी स्टॉक में अगर देखेंगे तो यहाँ पे 200 डे मूविंग एवरेज के पास में स्टॉक आया नहीं, लेकिन अगर 100 डे का मूविंग एवरेज देखेंगे तो 100 डे मूविंग एवरेज के पास में आ चुका है। तो यहाँ पे देखिए एक बार 100 डे का मूविंग एवरेज पे यहाँ पे टच हुआ था, यहाँ पे सपोर्ट लेके फिर ये हुआ था, उसके बाद में यहाँ पे भी एक बार सपोर्ट लिया था, ठीक है, जो कि यहाँ पे 200 डे मूविंग एवरेज के पास में। तो इसी हिसाब से अगर हम देखेंगे तो इसी रेंज पे एक बढ़िया सा रेंज पे अभी अवेलेबल है। अगर आपको अभी अगर ये स्टॉक में पोजीशन बनाना है, अगर आप अपर लेवल पे फंसे हुए हैं तो स्टॉक को होल्ड जरूर कीजिए, क्योंकि स्टॉक में कोई प्रॉब्लम नहीं है, बढ़िया सा रिजल्ट भी पेश किया है अगर हम देखेंगे तो। इसी हिसाब से मेरे हिसाब से ये स्टॉक में अगर आपको पोजीशन बनाना है तो ये एक लेवल है, बढ़िया सा लेवल है, ये लेवल को आप देख सकते हैं, जो कि यहाँ पे काफ़ी बार सपोर्ट लिया है, ठीक है। अगर हम देखेंगे तो ये एक लेवल है जो कि यहाँ पे भी काफ़ी बार सपोर्ट लिया है, तो ये लेवल को अपना नज़र में रखना चाहिए। अगर 75 से लेके 78 का बीच में अगर आपको ये स्टॉक मिल जाता है तो उस टाइम पे आप अक्यूमुलेट करके चल सकते हैं। लेकिन ये स्मॉल कैप स्टॉक है, अगर कोई भी स्टॉक में पोजीशन बना रहे हैं तो खुद का थोड़ा सा एनालिसिस भी जरूर कर लीजिए, क्योंकि स्मॉल कैप स्टॉक में जब फॉल होता है मार्केट, जब गिरता है उस टाइम पे इसमें भी अच्छा सा अच्छा सा गिरावट होता है, ठीक है। उस टाइम पे आपको डरना नहीं चाहिए, अगर डरना है तो फिर आप लार्ज कैप में जाइए, जो कि लार्ज कैप में अभी भी बहुत सारा अपॉर्चुनिटी अभी अवेलेबल है, तो वहाँ पे भी आप पोजीशन लेके चल सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। अगर आपका पोर्टफोलियो में स्टॉक है तो आप होल्ड करके चल सकते हैं, रिजल्ट भी बहुत बढ़िया सा रिजल्ट आया है, इस स्टॉक में कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर हम देखते हैं पिछला ट्रेडिंग सेशन का, अगर हम डिलीवरी देखते हैं, यहाँ पे देखिए मार्केट जब वहाँ पे पिछला ट्रेडिंग सेशन में काफ़ी सारा स्टॉक में अच्छा सा फॉल हुआ है, लेकिन इस स्टॉक में इतना ज़्यादा फॉल नहीं हुआ है, वन परसेंटेज का फॉल हुआ है। यहाँ पे देखिए थर्टी फोर परसेंटेज का डिलीवरी भी स्टॉक में उठाया गया है।
ठीक है। अगर आपका पोर्टफोलियो में स्टॉक है तो होल्ड करके चलिए, अभी सेल करने का ज़रूरत नहीं है क्योंकि अच्छा सा प्रॉफिट आया है। अगर आपको पोजीशन बनाना है तो ये लेवल को अपना नज़र में रखना चाहिए, तो ये लेवल पे आप पोजीशन बना के चल सकते हैं, ठीक है। लेकिन स्मॉल कैप स्टॉक है, छोटा सा इन्वेस्टमेंट होना चाहिए, कोई बड़ा इन्वेस्टमेंट मत कीजिए इस स्टॉक में, ठीक है। और अभी दूसरी बात पे अभी आ जाते हैं, ये स्टॉक का तो एनालिसिस अभी हो गया, उसके बाद में अभी बात करेंगे जो कि काफ़ी सारा फ्रेंड्स का एक सवाल है कि अभी जैसे हाथों हुआ, ठीक है, हाथों में अभी प्रॉफिटेबल में डिक्लाइन हुआ है, अगर वेबो ग्लोबल देखेंगे वहाँ पे भी प्रॉफिट डिक्लाइन हुआ है, तो ये सब स्टॉक में क्या करना चाहिए? अगर आपका, अगर आप मेरे से पूछेंगे तो मैं तो स्टॉक को जब लिया था उस टाइम पे ऐसा सोच के नहीं लिया था कि मुझे एक क्वार्टर के लिए ट्रेड करना है या तो फिर दो क्वार्टर के लिए ट्रेड करना है, ठीक है। मैं पहले से भी मैंने अपना राय रखा हूँ, कोई भी stock market में कोई भी इन्वेस्टमेंट में कर रहा हूँ, कोई बोरोइंग, बोरोइंग मनी से इन्वेस्टमेंट नहीं कर रहा हूँ। मेरा swingtrade है, मेरा पर्पज है होल्ड करना है, मुझे अच्छा से थर्टी से फोर्टी परसेंट का गेन लेना है, आराम से निकलना है स्टॉक्स में। कोई भी स्टॉक बाई करके चल रहा हूँ, अपना टारगेट जब तक नहीं आएगा तब तक मैं होल्ड करूंगा। अगर कंपनी में कोई कॉर्पोरेट गवर्नेंस का इशू ना हो, ठीक है, कुछ काफ़ी सारा मेजर इशू ना हो, तब तक मैं होल्ड करके चलता हूँ, ठीक है। ये स्टॉक में क्या हुआ है, अभी प्रॉफिट डिक्लाइन हुआ है, प्रॉफिट डिक्लाइन हुआ है, इसका वजह से थोड़ी मैं stock market से निकल जाऊंगा ये स्टॉक को सेल करके, ऐसा निकलना नहीं है मुझे, क्योंकि मैं जब, जब चार पाँच साल से देख रहा हूँ ना, तो जहाँ पे, जहाँ पे लॉस बुक कर लेते हैं फिर अगली क्वार्टर आ ही जाता है, तो उस टाइम पे भी प्रॉफिट आ जाता है, तो उस टाइम पे हमारा ही नुकसान होता है और किसी का नुकसान नहीं होता है, ठीक है। अगर आप देखेंगे तो ये स्टॉक में मैं अभी भी होल्ड करके बैठा हुआ हूँ, अभी ऐसे में मुझे सेल नहीं करना है। अगर मुझे पूछेंगे तो हाँ, मैं थोड़ा सा अभी फंड का भी वेट कर रहा हूँ, अभी जैसे मुझे और थोड़ा सा फंड मिलेगा, थोड़ा सा मेरा अकाउंट में थोड़ा सा फंड रहेगा, तो फिर मैं यहाँ पे इस लेवल पे और अक्यूमुलेट करने की अभी थोड़ा सा प्लानिंग कर रहा हूँ, इस लेवल पे और थोड़ा सा यहाँ पे माल अक्यूमुलेट कर सकता हूँ, ठीक है। लेकिन जो भी बाइंग करना है आप अपना बेसिस पे बाइंग कीजिए, ठीक है। मेरा कहने पे बिल्कुल बाई मत कीजिए, क्योंकि जहाँ पे आप अटक जाते हैं ना उस टाइम पे आपका मन में काफ़ी सारा डाउट आ जाता है कि मैंने बाई करके चला हूँ, यहाँ पे स्टॉक चल नहीं रहा है, हाँ तो उन्होंने सर ने सेल करके निकल गए होंगे तो हम अभी फंस गए हैं, ऐसा बिल्कुल डाउट नहीं है। अगर आपका मन में डाउट है, मैं आपको अपना पोर्टफोलियो भी दिखाता हूँ, कुछ स्टॉक का डिटेल्स आपको दिखाता हूँ, ठीक है। मैं जो स्टॉक लेता हूँ जब तक प्रॉफिट नहीं आता है तब तक निकलता नहीं हूँ, जब अगर कंपनी का अगर फंडामेंटल कुछ प्रॉब्लम ना हो, ठीक है। ये एक स्टॉक है। और सेकंड स्टॉक के बारे में बात करेंगे, मैं आपको ये चीज़ भी बता दूं कि आप जो रिजल्ट के बारे में बात कर रहे हैं ना, तो रिजल्ट का भी एक एग्जांपल बता देता हूँ। यहाँ पे बाटा में देखिए, बाटा में क्या यहाँ पे ऐसा है कि ये हो गया है कि अभी ऑल टाइम हाई पे चल रहा है बाटा। बाटा में भी तो रिजल्ट नेगेटिव में था ना, तो यहाँ पे भी तो स्टॉक मूवमेंट हुआ ना, ऐसा नहीं हुआ है कि नहीं हुआ है। बाटा में भी तो मैंने पोजीशन बनाया था, वहाँ पे इस लेवल पे पोजीशन बनाया था, मैं आपको बताया भी था तेरह सौ पाँच का लेवल पे मैंने बाइंग करके चला था यहाँ पे बाटा में।
तो ऐसा नहीं होता है कि कोई स्टॉक ऐसे प्रॉफिट अगर देखेंगे आप, कंपनी अगर देखिए, अगर फंडामेंटली कंपनी स्ट्रांग हो, मार्केट लीडर हो, अच्छा सा कंपनी हो, उस स्टॉक में पोजीशन अगर बनाएंगे तो कोई प्रॉब्लम लेने की प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। ये सब कंपनी का ट्रैक रिकॉर्ड है, आप क्यों डर रहे हैं इतना, ठीक है। होल्ड कीजिए, अगर आपको सेल करना है तो आप बिल्कुल बेफिक्र निकल सकते हैं, मुझे कोई आपको रोका रोकना नहीं है, क्योंकि मैं बाय करने से पहले आप सबको भी मैं बोला हूँ, अगर कोई भी स्टॉक में बाय कर रहे हैं आप खुद का एनालिसिस करके बाय कीजिए, मेरा कहने पे बाय मत कीजिए। मैं हमेशा हर एक वीडियो में बताता हूँ, फिर भी उसके बावजूद में मार्केट में जब करेक्शन होता है, अगर आपको निकल जाना है तो निकल जाइए, कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि ऐसा ही तो होता है, क्योंकि मेरा कहना कोई थोड़ी मानता है। अगर ऐसा होता stock market में किसी को फिर लॉस नहीं होता, बहुत सारा लॉस होता है, बंदे लोग निकल जाते हैं, रुक नहीं पाते हैं, क्योंकि उनको लॉस नेगेटिव देखने का नहीं होता है, उनको ओनली पॉजिटिव दिखना है। अगर जब पॉजिटिव दिखता है ना उस टाइम में एक्साइटमेंट होके बाय करते चलते हैं। जब निफ्टी में थोड़ा सा करेक्शन होता है, जब नेगेटिव हो जाता है, उस टाइम पे वो परेशान हो जाते हैं। ऐसा नहीं करना, ऐसा नहीं करना, ऐसा करेंगे तो खुद को बहुत लॉस होगा, तो फिर आप मार्केट से निकल जाएंगे। मैं नहीं चाहता हूँ आप मार्केट से निकले, ठीक है। आप मार्केट में बने रहेंगे तो ही आप पैसा कमाएंगे, ठीक है। एटलीस्ट दो साल तीन साल के लिए मार्केट को टाइम दीजिए, आप बढ़िया से सीख जाएंगे, आपको कभी लॉस नहीं होगा, ठीक है। मैं आपको अभी मेरा पोर्टफोलियो भी दिखाता हूँ। देखिए, मैंने काफ़ी सारा स्टॉक के बारे में भी आपसे डिस्कशन किया हूँ, तो वही स्टॉक मैं बता रहा हूँ। देखिए, मैंने इंडिया हाउसिंग फाइनेंस के बारे में मैंने बताया था, मैंने भी यहाँ पे पोजीशन बनाया है। हाथों के बारे में देखिए, यहाँ पे भी मुझे सिक्सटीन सेवनटीन परसेंट का लॉस हो रहा है। तो यहाँ पे देखिए मा, मास फाइनेंस में यहाँ पे भी मैंने पोजीशन बनाया था, यहाँ पे भी मुझे लॉस हो रहा है। यहाँ पे हीरो मोटोकॉर्प में देखिए, यहाँ पे भी मुझे लॉस हो रहा है। यहाँ पे अमर राजा बैटरी में देखिए, यहाँ पे भी लॉस हो रहा है। एजिस लॉजिस्टिक में देखिए, यहाँ पे भी लॉस हो रहा है। Marksans pharma में देखिए, यहाँ पे भी लॉस हो रहा है। काफ़ी सारा स्टॉक है, ठीक है। मेरा कोई एक पोर्टफोलियो नहीं है, और भी पोर्टफोलियो है। तो यहाँ पे थोड़ा सा एग्जाम्पल के लिए आपको मोटिवेशन करने के लिए मैं आपको ये पोर्टफोलियो शेयर किया, ठीक है। आप टेंशन मत लीजिए, stock market में अगर कोई भी पोजीशन बना के बैठे हुए हैं, अभी थोड़ा सा वेट कीजिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वार्टर में उसका रिजल्ट बराबर आ सकता है, नहीं तो ऑपरेटर अगर चाहेगा रिजल्ट नेगेटिव होने के बावजूद भी न्यूज बेसिस पे भी स्टॉक ऊपर जा सकता है, ठीक है। आप इंतजार कीजिए, अच्छा सा गेन लीजिए, तो उसके बाद में अगर आपका मन करे तो आप स्मॉल कैप में एंट्री मत लीजिए। अगर आप इतना रिस्क नहीं ले सकते हैं, आप स्मॉल कैप में एंट्री मत लीजिए, लार्ज कैप में एंट्री लीजिए। लार्ज कैप का भी बहुत सारा स्टॉक है, मैंने आपको वीडियो बना के आपको हमेशा बताता रहता हूँ। देखिए ये सारे लार्ज कैप स्टॉक है, इसमें बनाइए, यहाँ पे रिस्क फ्री स्टॉक है, इसमें बनाइए पोजीशन, इसमें बनाइए, आपको बिल्कुल भी लॉस नहीं होगा। स्मॉल कैप में मैं पोजीशन बनाता हूँ, मैं आपको थोड़ी बोल रहा हूँ कि आप बनाइए। मुझे रिस्क टेकिंग लेना है तो मुझे अच्छा सा गेन चाहिए, मुझे साल में फिफ्टी सिक्सटी परसेंट का मैं गेन ले सकता हूँ, तो इसीलिए मैं पोजीशन बना रहा हूँ, लेकिन रिस्क भी तो ले रहा हूँ। जहाँ पे पोर्टफोलियो नेगेटिव जाता है उस टाइम पे मैं तो किसी को बोलता नहीं हूँ ना कि मेरा पोर्टफोलियो नेगेटिव चला गया। ये सबके साथ में होता है, मेरे साथ में भी होता है। ऐसा नहीं है कि मैं आपको कुछ दूसरा स्टॉक बोल रहा हूँ, मैं और, और कुछ स्टॉक ले रहा हूँ, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है। सही है। अभी लास्ट तक वीडियो में बने रहने के लिए आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो को जरूर लाइक कीजिए, फ्रेंड्स के साथ में शेयर कीजिए। अगर चैनल पे नया है चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you very much friends for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।